नमस्कार, मैं हूं praveen gautam. दोस्तों, वीडियो में इस बात का विश्लेषण करेंगे कि भगवान अल्लाह वाहिगुरु हम सब की रक्षा के लिए हैं या हम उनकी रक्षा के लिए हैं। साथ ही इस बात का भी विश्लेषण करेंगे कि धर्म की राजनीति के दौर में फेमस होने के फॉर्मूले के तहत क्या बुलडोजर ही नया संविधान बन गया है। Chhatarpur में जिस तरीके से हाजी शहजाद का घर गिराया गया, जिसे लेकर दो तरह का रिएक्शन है। राइट विंग की बात करें, पीएम मोदी के समर्थकों की बात करें तो जश्न का माहौल है क्योंकि एक मुसलमान का घर बुलडोज कर दिया गया, गाड़ियां तोड़ दी गई। लेकिन कई लोग सवाल उठा रहे हैं क्योंकि उन्हें संविधान की चिंता है। अगर किसी ने गलत किया है तो क्या बुलडोजर उसका न्याय है? घर गिराया गया लेकिन गाड़ियां किस कानून के तहत तोड़ी गई? पब्लिक सवाल कर रही है, सुप्रीम कोर्ट से अपील की जा रही है। Chandrashekhar Azad क्या कहते हैं, Imran Pratapgarhi क्या कहते हैं, सब आपको दिखाएंगे। और यह भी दिखाएंगे कि आखिरकार बुलडोजर काल में कैसे पुलिस बाप होने का दावा कर रही है। कहानी की शुरुआत कहां से होती है, सवाल उस पर भी खड़े होते हैं। मुस्लिम समुदाय के कुछ लोग एक महंत के बयान पर, महंत रामगिरी महाराज के बयान पर, जिसमें उन्होंने पैगंबर मोहम्मद पर आपत्तिजनक टिप्पणी की, बिल्कुल गलत बयान दिया, उस पर कार्रवाई होनी चाहिए। मुस्लिम समुदाय के कुछ लोग हाजी शहजाद के साथ थाने पहुंचते हैं, लेकिन थाने पर पथराव कर दिया जाता है। आखिरकार पथराव करने का हक किसने दिया? दोस्तों, सवाल यह भी खड़ा होता है कि भगवान के नाम पर, अल्लाह के नाम पर, पैगंबर मोहम्मद के नाम पर हमारी भावनाएं इतनी आहत क्यों हो जाती हैं कि हम पत्थर हाथ में उठा लेते हैं? ये अधिकार किसी को नहीं दिया गया है। अगर कुछ गलत भी होता है, कोई कितना भी कुछ बोल दे, हमें पत्थर उठाने का अधिकार किसी ने नहीं दिया, सड़कें जाम करने का अधिकार किसी ने नहीं दिया। कोई भी भगवान, कोई भी अल्लाह, कोई भी पैगंबर मोहम्मद इतने कमजोर नहीं होते कि हमारी जरूरत पड़े उनकी रक्षा के लिए। वो हमारी रक्षा करने का काम करते हैं, हमें सही रास्ते पर चलने का पैगाम देते हैं, और हम उनके लिए अगर पत्थर हाथ में उठाते हैं तो फिर कार्रवाई बनती है। थाने पर पत्थरबाजी करने वालों के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, क्योंकि उसमें भी कई पुलिस वाले जख्मी हो गए। मुझे समझ नहीं आता कि बार-बार पब्लिक की भावनाएं इतनी आहत कैसे हो जाती हैं कि हाथ में पत्थर आ जाता है, थाने पर पथराव कर दिया जाता है, कई पुलिस वाले घायल हो जाते हैं। और इस मामले में जिन्होंने भी थाने पर पत्थर चलाए उन पर कार्रवाई होनी चाहिए, ऐसे लोगों को गिरफ्तार किया जाना चाहिए। लेकिन दोस्तों, कानून के तहत सारी कार्रवाई होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि आप बुलडोजर लेकर पहुंच जाओ, मकान ध्वस्त कर दो, गाड़ियां ध्वस्त कर दो। ऐसा लगता है कि देश में कोर्ट नाम की कोई चीज नहीं है। Chhatarpur में भी यही किया गया, हाजी शहजाद का महलनुमा घर जो है गिरा दिया गया, तो इसको लेकर जश्न का माहौल है। एक तरफ के समर्थकों में मोहन यादव फेमस हो गए हैं, कहा जा रहा है कि एमपी में नए योगी बाबा आ गए हैं, तो मोहन यादव ने अपने आप को स्थापित कर लिया है, लेकिन कानून का राज स्थापित है कि नहीं, इस पर सवाल खड़े हो रहे हैं। और इसे लेकर कई विपक्षी नेताओं ने सवाल उठाए हैं। सवाल पुलिस के व्यवहार को लेकर भी खड़े होते हैं। एक वीडियो मैं आपको दिखाता हूं कि कुछ लोगों को गिरफ्तार किया गया, और उसके बाद उनकी परेड कराई गई। आरोप है कि पत्थर चलाने वालों को गिरफ्तार किया गया, उनकी परेड कराई गई और पुलिस ने नारे लगवाए कि अपराध करना पाप है, पुलिस हमारी बाप है। तो क्या पुलिस कानून के अंतर्गत ऐसे नारे लगवा सकती है कि पुलिस हमारी बाप है? बिल्कुल अपराध करना पाप है, लेकिन ये नारे अगर आप लगवाते हैं कि पुलिस हमारी बाप है। दोस्तों, पत्थर चलाने वालों पर कार्रवाई होनी चाहिए, लेकिन पुलिस को किसने अधिकार दिया ये नारे लगवाने का कि पुलिस हमारी बाप है? लेकिन ये भी नया फैशन बन गया है, पुलिस को बाप बनने का एक क्रेज हो गया है। दोस्तों, इसके अलावा विपक्षी नेता क्या सवाल खड़े कर रहे हैं? Imran Pratapgarhi कहते हैं, क्या ये न्याय है? छतरपुर Madhya Pradesh में प्रशासन ने हाजी शहजाद का सिर्फ घर नहीं तोड़ा, बल्कि घर में खड़ी गाड़ियां भी बुलडोज कर दी। नरेंद्र मोदी जी, क्या आपकी सरकारें संविधान से चल रही हैं? क्या आपके मुख्यमंत्री आपके सबका साथ सबका विकास के नारे को बुलडोजर के नीचे नहीं कुचल रहे हैं? इसके अलावा chandrashekhar azad कहते हैं, संविधान की शपथ याद दिलाते हैं मोहन यादव को। जब उन्होंने शपथ ली थी कि मैं मोहन यादव ईश्वर की शपथ लेता हूं कि विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा, मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुण्ण रखूंगा, मैं प्रदेश के मुख्यमंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक और शुद्ध अंतःकरण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भय या पक्षपात, अनुराग या द्वेष के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति संविधान और विधि के अनुसार कार्य करूंगा। Madhya Pradesh के छतरपुर में मुख्यमंत्री मोहन यादव जी के इशारे पर हाजी शहजाद के घर को बुलडोजर से ध्वस्त कर उस शपथ को भी ध्वस्त कर दिया गया है जो उन्होंने मुख्यमंत्री का पदभार ग्रहण करते समय ली थी, क्योंकि जिस तरह घर की एक एक ईंट को नष्ट किया गया है, उसी तरह शपथ का एक एक शब्द भी नष्ट हुआ है। ऐसा लगता है कि सरकार ही न्यायपालिका हो गई है। मैं माननीय सुप्रीम कोर्ट से निवेदन करता हूं कि स्वतः संज्ञान लें, विधि से हटकर होने वाली बुलडोजर की कार्रवाई पर रोक लगाएं। वहीं वरिष्ठ पत्रकार शकील अख्तर कहते हैं, ऐसे मकान तोड़ने के भयानक सीन तो कभी फिल्मों में भी नहीं दिखाए गए। ये सरकारें तो सारे कानून से ऊपर हो गई हैं। मकान के साथ गाड़ियों को भी पटक पटक कर तोड़ा जा रहा है। आदमी की जिंदगी भर की कमाई बर्बाद हो गई। सुप्रीम कोर्ट Madhya Pradesh का हाई कोर्ट देख रहा है क्या? पूछ सकता है कि इस कानून के तहत ऐसा किया गया। Madhya Pradesh के छतरपुर में हाजी शहजाद के घर पर यह सरकारी आतंक पर पाया गया है। तो इस तरह देश के पत्रकार और विपक्षी नेता बुलडोजर की इस कार्रवाई पर सवाल उठा रहे हैं। फिर सुप्रीम कोर्ट की और देश के कोर्ट की क्या जरूरत है? और जो लोग जश्न मना रहे हैं वो शुक्ला जी के घर पर जब बुलडोजर चला था तब सवाल उठा रहे थे कि आखिरकार एक ब्राह्मण के घर पर बुलडोजर क्यों चला दिया गया। जश्न मनाने वालों को सोचना चाहिए कि जब बुलडोजर न्याय बन जाता है तो कोई भी नहीं बख्शा जाता। कल सरकार की साख पर जब सवाल उठेगा तो किसी शुक्ला के घर पर भी बुलडोजर चलेगा। पूर्व में भी चला है। पूर्व सरकार शिवराज सिंह चौहान की सरकार ने भी अपनी साख बचाने के लिए ऐसा ही किया था। जब पेशाब कांड चर्चा में आया था तो बुलडोजर सरकारों की साख बचाने का जरिया बन गया है।
और दोस्तों ये भी सवाल खड़ा होता है कि घर में अगर कोई एक मेंबर गलत कर दे तो क्या पूरे परिवार को सजा मिलनी चाहिए? आज बहुत सारे लोगों को मजा आ रहा है क्योंकि मुसलमान का मामला है। कल आपके समाज के किसी व्यक्ति के साथ ऐसा होगा तो दर्द समझ में आएगा। अगर किसी का बेटा कोई गलत काम करता है तो बाप ने जो मेहनत से मकान बनाया है उसके घर पर कार्रवाई होनी चाहिए। उनके घर में महिलाएं भी रहती हैं, बच्चे भी रहते हैं, थोड़ा बहुत इंसानियत के साथ भी सोचना चाहिए। लेकिन दोस्तों धर्मांधता और धर्म की राजनीति ने देश का ऐसा हाल कर दिया है। यही वजह है कि भगवान पर, अल्लाह पर कोई टिप्पणी करता है, कोई बयानबाजी करता है तो पब्लिक सड़क पर आती है, पत्थर उठा लेती है और उसके बाद बुलडोजर की इस तरह कार्रवाई होती है। पत्थर उठाना भी गलत है और बुलडोजर चलाना भी गलत है और इसके खिलाफ देश की पब्लिक को खुलकर बोलना चाहिए। और ये बात हर किसी को समझनी चाहिए कि कोई भगवान या अल्लाह इतना कमज़ोर नहीं है जो किसी के बयान से आहत हो जाए। तो हमें भी ज़रूरत से ज़्यादा आहत नहीं होना चाहिए। आप विरोध दर्ज करा सकते हैं, शिकायत दर्ज करा सकते हैं, लेकिन सड़क पर उतर आएं, किसी पर पत्थर चला दे, इस बात का अधिकार किसी ने नहीं दिया। और बुलडोज़र आज नहीं रुका, अगर आज हमने आवाज़ नहीं उठाई तो आने वाले समय में ये बुलडोज़र थमेगा नहीं और हर किसी का नंबर आएगा। आप इस पूरे मसले पर क्या सोचते हैं, कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। अगर आप हमारी पत्रकारिता को पसंद करते हैं तो थैंक्स के ऑप्शन के जरिए आर्थिक सहयोग भी दे सकते हैं। इसके अलावा वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।